आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं Virat Kohli के बारे में, जिन्होंने जो फिलहाल अभी तक टीम के साथ नहीं जुड़े हैं और उम्मीद है कि कल दोपहर या कल शाम तक team india के साथ वो जुड़ जाएंगे। और उन्होंने Brodcasters से बात करते हुए एक Interview में अपना, अपने वो जो पुराने पल हैं उनको याद किया जब उनका वर्ल्ड कप Debut हुआ था। 2011 वर्ल्ड कप की याद आई है Virat Kohli को और Virat Kohli ने उन तमाम बातों पर रोशनी डाली है, उन तमाम बातों का जिक्र किया है। जब उनका Debut हुआ था उन्होंने कहा है कि मुझे याद है कि बांग्लादेश के खिलाफ ढाका में मेरा वर्ल्ड कप का मैच का Debut हुआ था। मैं काफी ज्यादा नर्वस भी था, मैं झूठ नहीं बोलूंगा, मैं नर्वस था और लेकिन एक अलग तरीके की एक्साइटमेंट रहती है जब आप वर्ल्ड कप में खेल रहे होते हो, पहली बार कोई वर्ल्ड कप का गेम खेल रहे होते हो। और क्या उन्होंने कहा कि मैं ऑब्वियसली उस चीज को सेंस कर सकता था और मैं टीम का सबसे यंगेस्ट यानी कि सबसे युवा खिलाड़ी था और उसके साथ खेलना, बड़े-बड़े खिलाड़ियों के साथ खेलना वर्ल्ड कप में, वो कहीं ना कहीं थोड़ा सा नर्वस जरूर करता है। लेकिन उन्होंने आगे कहा कि जो नर्वसनेस मुझे हो रही थी उसी को ही मैं एक अच्छी चीज भी मानता हूं। मैं नर्वस जरूर था लेकिन ये एक अच्छा साइन है क्योंकि आपकी बॉडी उसी तरीके से तैयार होती है, आपको तैयार होने के लिए आगे अलर्ट कर देती है और आप फॉर ग्रांटेड नहीं लेते, यानी कि आप हल्के में नहीं लेते हैं फिर चीजों को, आप उसी तरीके से तैयारी करते हैं। तो एक तरीके से युवाओं के लिए भी एक मैसेज था Virat Kohli का कि नर्वसनेस होती है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। 2011 में जब उनका वर्ल्ड कप Debut हुआ था तब उन्होंने शतक भी लगाया था बांग्लादेश के खिलाफ और एक बहुत तगड़ी पार्टनरशिप की थी वीरेंद्र सहवाग के साथ, शतक लगाया था Virat Kohli ने और उन्होंने उस तमाम पलों को याद भी किया है। उन तमाम चीजों को याद करते हुए Virat Kohli ने ये Interview दिया है।